Hello and welcome to JK Civil Services. Dear aspirants, set theory को कंटिन्यू करते हैं आज थर्ड लेक्चर से, जिसमें हम वो इम्पॉर्टेंट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। और जो ये set THEORY है, आई एश्योर टू you कि जो भी एग्जाम में आपको क्वेश्चन आ जाएगा वो इन्हीं जो मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगी इनके ही बेस पे वो क्वेश्चन आ जाएगा आपको। तो आपको क्या करना है, आपको इन क्वेश्चंस को अच्छे से देखना है, अच्छे से सॉल्व करना है, समझना है। तो my dear students, करते हैं स्टार्ट आज इन्हीं एमसीक्यूज से। तो शायद ये फिफ्टीन एमसीक्यूज़ हैं, यहाँ पे फिफ्टीन है I think, हाँ जी फिफ्टीन एमसीक्यूज़ हैं। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट एमसीक्यू से। यहाँ पे जो दिया गया है first MCQ, that is power set of empty set has exactly dash subsets. मैंने आपको समझाया पावर सेट होता क्या है, एम्प्टी सेट होता क्या है। एम्प्टी सेट क्या होता है, जिसमें कोई एलिमेंट नहीं होगा, वो सेट जिसमें कोई एलिमेंट नहीं होता है उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे या फाई से। ओके, तो पावर सेट क्या होता है ये भी मैंने आपको समझाया। वो सेट जिसमें क्या आते हैं सारे जो जो उसमें फिर सबसेट्स बनते हैं, तो वो सारे सबसेट्स उसी पावर सेट में आते हैं। तो उनको हम अलग-अलग भी लिखते हैं। फिर उसकी जो फार्मूला मैंने बताई थी वो टू पावर एन कुछ बताया था, आपको याद होगा। ओके, तो इस यहाँ पे देखते हैं, सॉल्व करते हैं ये क्वेश्चन जो है उसके, उसका जो ऑप्शन यहाँ पे, यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं वो हैं one, zero, two and none of these, वो यहाँ पे नहीं है। तो आपको क्या बताना है, जो एम्प्टी सेट का पावर सेट है, आपको एम्प्टी सेट का पावर सेट निकालना है, उसमें कितने सबसेट्स हैं एग्जैक्टली आपको बताना है उसमें कितने सबसेट्स हैं। तो आपको मैंने बताया था जो power set of a set होता है, यानी कि अगर हम यहाँ पे ए लेंगे एम्प्टी सेट, तो वो होता है बराबर two power n, where n is the number of elements. Okay, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये एम्प्टी सेट है। एम्प्टी सेट में कितने एलिमेंट्स होते हैं? नो, वहाँ पे कोई एलिमेंट ही नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू पावर एन होता क्या है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स। तो जब वहाँ पे कोई एलिमेंट नहीं होगा तो वो लिखेंगे हम यहाँ पे ज़ीरो। तो ये आपको पता है, अगर हम एनीथिंग रेजिंग पावर ज़ीरो वो किसके बराबर होता है, आपने कभी सु-, सुनाए? अगर हम कोई भी नंबर लेते हैं उसको पावर रेजिंग पावर ज़ीरो लेते हैं, वो किसके बराबर होता है, वो हमेशा वन के बराबर होता है। सो my dear students, जो यहाँ पे पावर सेट किसका है, एम्प्टी सेट का, वो हमेशा वन होगा। यहाँ पे मैंने किया है वो वन, तो यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे मिस्टेक बाय मिस्टेक यहाँ पे इसको टिक लगी है, आप इसको टिक देना है वन को। ओके, तो यहाँ पे option A is the correct option.
तो सेकंड क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, sets two three five seven and seven five eight two, दो सेट्स यहाँ पे दिए गए हैं। एक सेट्स में जो एलिमेंट्स हैं वो टू थ्री फाइव सेवन है और जो नेक्स्ट सेट है उसमें जो एलिमेंट्स हैं वो हैं सेवन फाइव एट टू। ये वहाँ से ही दिया गया है, जो ये दो सेट्स हैं ये इक्वल हैं। क्या है? इक्वल। तो आपको इफ ए ये इक्वल है, लेकिन आपको ये तब इक्वल होंगे जब ए का वैल्यू क्या होगा, आपको वो फाइंड करना है, ए का वैल्यू किसके बराबर होगा। तो मैंने आपको बताया था इक्वल सेट्स क्या होता है, तो सेकंड फर्स्ट लेक्चर देखिएगा, आपको पता चलेगा इक्वल सेट्स होता क्या है। यहाँ पे थोड़ा सा फिर से डिस्कस करूँगी इक्वल सेट्स क्या होता है, जिसमें नंबर यहाँ पे लिखा है two sets are equal if the number of elements, अगर नंबर ऑफ एलिमेंट्स सेम होंगे और जो एलिमेंट्स हैं वो भी सेम, तो एलिमेंट्स भी सेम और जो उनका नंबर है वो भी सेम। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे कितने एलिमेंट्स हैं, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे कितने हैं, वन टू थ्री फोर। अब यहाँ पे आपको ए का वैल्यू करना फाइंड, तो फोर एलिमेंट्स दोनों में है। अब आपको क्या है इक्वल सेट्स में, और एक बात और एक कंडीशन, जो एलिमेंट्स होते हैं वो सेम होते हैं, वो बराबर होते हैं। तो यहाँ पे टू हैं, यहाँ पे भी टू हैं, आया देखिएगा, यहाँ पे टू है, यहाँ पे भी टू है, फिनिश। यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे तो थ्री नज़र नहीं आता है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे भी फाइव है, यहाँ पे सेवन है, यहाँ पे भी सेवन है। सो यहाँ पे कुछ मिसिंग है, वो क्या है, वो है थ्री। तो जो यहाँ पे ए दिया गया है तो उसका वैल्यू क्या होगा, थ्री। जब उसका वैल्यू थ्री होगा तब ये दो सेट्स क्या बनेंगे, इक्वल सेट्स। तो यहाँ पे कौन सी ऑप्शन करेक्ट है, C option is the correct option. Okay, तो थर्ड क्वेश्चन देखिएगा, the number of subsets of a set containing n elements is. तो फार्मूला है, सीधे फार्मूला है, मैंने आपको ये समझाया। जो अगर हमें नंबर ऑफ सबसेट्स निकालने होते हैं, पावर सेट याद है, पावर सेट में क्या करते हैं हम, नंबर ऑफ सबसेट्स निकालते हैं। अगर वहाँ पे सेट दिया गया होता है A is equal to one two, तो आपको इसका पावर सेट निकालना है। पावर सेट मीन्स तो जो ये सेट है उसके सारे एलिमेंट्स को आपको अलग अलग लिखना है। तो वो क्या आ जाएगा, मैंने आपको बताया फाइव हमेशा होता है सबसेट किसका, हर किसी सेट का। तो ये सबसेट आ जाएगा और आ जाएगा वन, फिर टू, फिर वन टू, फिर क्या लास्ट में, हाँ इतने ही हैं। तो अगर आपको फार्मूला, अगर आपको ये करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपको फार्मूला याद है, वो क्या है टू पावर एन। तो यहाँ पे क्या आंसर मिलेगा आपको, तो जो नंबर ऑफ सबसेट्स आपको निकालने होंगे किसी सेट के जिसमें एन एलिमेंट्स, यहाँ पे इस टाइम एन एलिमेंट्स की बात हो रही है, तो उस टाइम क्या फार्मूला है, वो किसके बराबर होता है, वो नंबर ऑफ सबसेट्स वो है टू पावर एन। एन नहीं आ जाएगा, वन नहीं, टू एन नहीं, तो क्या आंसर आ जाएगा टू पावर एन। नोट दिखाया था तो लेक्चर फर्स्ट पे जाना, वहाँ पे आपको मिलेगा। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे है, द सेट, यहाँ पे सेट दिया गया है, तो वो सेट क्या है, A is equal to X such that, ये कौन सी फॉर्म है, आप इसको प्लीज़ आइडेंटिफाई कीजिएगा कौन सी फॉर्म है, क्या ये रोस्टर फॉर्म है या सेट बिल्डर फॉर्म है। नो डियर स्टूडेंट्स, ये सेट बिल्डर फॉर्म है। ओके, तो आप यहाँ पे, यहाँ पे सेट दिया गया है X such that X belongs to N. N क्या है, याद है नोटेशंस बताई मैंने, वो होते हैं natural numbers. And X square minus three x plus two equal to zero. यहाँ पे कुछ क्वाड्रेटिक इक्वेशन दी गई है आपको कंफ्यूज करने के लिए, आप डरिएगा नहीं। तो करना क्या है, आपको बताना है क्या ये नल सेट है। नल सेट मैंने बताया था, जो एम्प्टी सेट होता है वही नल सेट होता है, उस पर कोई एलिमेंट ही नहीं होता है। क्या ये फाइनाइट सेट है, क्या ये इन्फिनाइट सेट है, क्या नन ऑफ दीज, इनमें से कोई भी नहीं है। तो आपके पास सेट दिया गया है, ए सेट दिया गया है, आपको बताना है ये सेट क्या नल सेट है, फाइनाइट है, इन्फिनाइट है। तो हम क्या करेंगे, ये जो यहाँ पे इक्वेशन दी गई है आपको क्वेश्चन में दिया गया है, जो x का वैल्यू है वो बिलोंग करता है n, ये पता है ये किसकी नोटेशन है, बिलोंग्स टू। तो जो x के वैल्यूज हैं वो क्या है, नेचुरल नंबर्स, यहाँ पे x belongs to n, तो जो x यहाँ पे एलिमेंट्स होते हैं वो एलिमेंट्स बिलोंग करते हैं नेचुरल नंबर्स में। तो यहाँ पे x को आप वैल्यू दीजिएगा वही नेचुरल नंबर्स। तो अगर ये कंडीशन यहाँ पे एल एच एस आपका राइट हैंड साइड के बराबर आया तो इट मीन्स कि वहाँ पे कोई एलिमेंट होगा, अगर नहीं आ जाएगा तो वो नल सेट है, अगर बहुत सारे एलिमेंट्स आ जाएंगे तो वो इन्फिनाइट सेट है। तो करेंगे क्या, देखिएगा आपको ये इक्वेशन लेनी है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन ली, x square minus three x plus two equal to zero. तो नेचुरल नंबर्स के जो x का वैल्यू है वो नेचुरल नंबर्स हैं, तो नेचुरल नंबर्स स्टार्ट होते हैं वन से, मैंने x का वैल्यू वन दिया तो इस इक्वेशन में that is one square minus three into one plus two, अगर ये बराबर आ जाएगा ना ज़ीरो के बराबर तो आपको क्या है, आपको एक वैल्यू आया। तो यहाँ पे सॉल्व कीजिएगा, one square is one one are one minus three one are three plus two, तो यहाँ पे आपको मिला one minus three plus two.
तो वन माइनस थ्री इज़, वो आ जाएगा minus two, minus two plus two is, ये plus two minus two cancel, वहाँ पे क्या आया? ज़ीरो, जो यहाँ पे राइट हैंड साइड में है। तो जो वन है वो बिलोंग करता है इस एक्स में, तो जो वो एक्स का वैल्यू है वो वन है, तो एक वैल्यू आपके पास आया। अब जो ये नल सेट है उसकी कंडीशन ख़त्म, तो ये ऑप्शन ही ख़त्म हुई। क्यों? नल सेट का मतलब क्या होता है? कोई एलिमेंट ही नहीं होगा सेट में। तो यहाँ पे लेकिन आपको x is equal to one value आया ना, तो अब नेक्स्ट देखिएगा, अब दो ऑप्शन हैं आपके पास, इन्फिनाइट एंड फाइनाइट। तो क्या करना है, हम x को वैल्यू देंगे टू, ओके, तो टू देंगे इस इक्वेशन में x का वैल्यू, वो आ जाएगा two square minus three into two plus two. इसको सॉल्व करो, two two are four minus three two are six plus two, तो वो क्या मिलेगा आपको, ये मिला four minus six plus two, okay, ये फोर प्लस टू इज सिक्स और है माइनस सिक्स, तो minus six plus six is zero, तो आपके, आपका राइट हैंड साइड क्या है, वो है ना ज़ीरो, तो बराबर आया ना आपका left hand side right hand side. तो it mean जो टू है वो भी इस सेट में बिलोंग करता है। तो x के कितने वैल्यूज आए, वन और टू। तो आपको क्या देने हैं x के वैल्यूज, नेचुरल नंबर्स। अगर हम x के वैल्यू, जो x का वैल्यू है वो थ्री पुट करेंगे इस इक्वेशन में, वो क्या आ जाएगा, three square is nine minus three into three is nine plus two equal to plus two, आपको बताना है ये जीरो के बराबर आ जाएगा। तो plus nine minus nine cancel, वहाँ पे क्या मिला, टू मिला। क्या ये राइट हैंड साइड के बराबर है? नहीं, वो वहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे आपको टू आया, तो थ्री वैल्यू नहीं होगा, तो थ्री नहीं आया ना, तो it means कि कुछ वैल्यूज़ नहीं, जो नेचुरल नंबर्स हैं उनमें से कुछ वैल्यूज़ इस इक्वेशन में सेटिस्फाई नहीं होंगे। It mean जो ये सेट हैं वो इन्फिनाइट नहीं होगा, क्योंकि कुछ वैल्यूज़ मिसिंग हैं। जब इन्फिनाइट नहीं है तो फिर क्या है, फाइनाइट ही होगा। ओके, ऐसे ही क्वेश्चंस को सॉल्व करना है आपको। मैं यहाँ पे समझाने के लिए यहाँ पे टाइम लगा, आपको वहाँ पे इतना टाइम नहीं देना है, बस यहाँ पे वन पुट कीजिएगा, वैल्यू टू पुट कीजिएगा, आपको लगा कि यहाँ पे इक्वेशन सेटिस्फाई हुई तो सीधे फाइनाइट सेट। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे, Let A is equal to X such that X is a letter in the word follow and B is equal to Y such that Y is a letter in the word wolf. Then यहाँ पे ऑप्शंस हैं A and B are disjoint, A is equal to B, A is not equal to B, none of these. तो यहाँ पे आपको दो सेट्स दिए गए हैं, किस फॉर्म में है ये आइडेंटिफाई कीजिएगा जल्दी, तो किस फॉर्म में है, सेट बिल्डर फॉर्म। ओके, तो सेट बिल्डर फॉर्म है यहाँ पे, आपको बताना है ये जो ए सेट है बी सेट है, क्या ये डिसजॉइंट सेट है? डिसजॉइंट सेट याद है, बताया था सेकंड लेक्चर में जाएगा तो मैंने वहाँ पे बताया था डिसजॉइंट सेट क्या होता है, वो सेट्स, वो दो सेट्स जिनमें कोई एलिमेंट कॉमन नहीं होगा।
तो ए इक्वल टू बी याद है, इक्वल टू कब होता है वो याद होगा, A is not equal to B वो याद है, हाँ याद होगा। तो क्या करना है यहाँ पे, आपको देखना है ए इक्वल टू बी है या A is not equal to B है या A and B disjoint set है। कैसे देखेंगे आप देखोगे यहाँ पे, यहाँ पे ए जो सेट ए है वो X such that X is a letter in the word follow. तो करना क्या है, जो ए सेट है उसको हम लिखेंगे रोस्टर फॉर्म, ओके, इजी के लिए। तो यहाँ पे क्या क्या है, एफ लिखा, ओ लिखा, कॉमा सेपरेट करने हैं एलिमेंट्स को किससे, कॉमा से, फिर है एल लिखा एल, फिर फिर से एल आ रहा है तो रिपीट हो रहा है, हमें इसको नहीं लिखना है, फिर फिर से और आ रहा है, नहीं लिखना है, फिर डब्ल्यू लिखा। तो कितने एलिमेंट्स हैं, फोर, ओके, तो N of A is four. अब बी, जो बी सेट है वो क्या है, वो है letter in the word wolf. तो इसमें कितने हैं, डब्ल्यू लिखेंगे, ओ लिखेंगे, एल लिखेंगे, एफ लिखेंगे, कोई रिपीट नहीं हो रहा है तो सेम लिखेंगे ये वापस, ओके। तो इसमें भी चार एलिमेंट्स हैं, इसमें भी चार एलिमेंट्स हैं, तो एलिमेंट सेम है। जब एलिमेंट सेम है तो ये ऑप्शन हमारे पास कैंसिल, क्योंकि डिसजॉइंट क्या होता है, जिनको कोई कॉमन एलिमेंट नहीं होता है। सो ये जो फर्स्ट ऑप्शन है कैंसिल। अब सेकंड ऑप्शन क्या है, A is equal to B, वो देखिएगा यहाँ पे, तो इसमें चार एलिमेंट्स हैं, इसमें भी चार एलिमेंट्स हैं, तो इसमें कौन कौन, अब क्या होना चाहिए इक्वलिटी के लिए, सेम एलिमेंट्स होने चाहिए। एफ है यहाँ पे तो एफ है ना यहाँ पे भी, ओ है यहाँ पे भी ओ है, एल है यहाँ पे भी, डब्ल्यू है यहाँ पे भी, तो same number of elements, same elements भी हैं और उनका नंबर भी सेम है, तो it means क्या है, A equal to B, okay. तो कौन सी ऑप्शन करेक्ट है, B option is the correct option. अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following is not well defined. आपको बताना है, नीचे कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, आपको क्या बताना है उनमें से कौन वेल डिफाइंड नहीं है। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं डियर स्टूडेंट्स, ये बेसिक्स हैं लेकिन JKSSB basics ही पूछता है, सो उनको इग्नोर नहीं करना। तो यहाँ पे क्या है, all the colours in rainbow, वो सारे कलर जो रेनबो के होते हैं, all the efficient doctors of the hospital, all the prime numbers ten to hundred, all natural numbers greater than ten. आपको इनमें से कौन ऑप्शन वो है जो वेल डिफाइंड नहीं है। वेल डिफाइंड याद है, वेल डिफाइंड का मतलब क्या होता है, जो ओपिनियन मैं किसी सेट के लिए देती हूँ वही अमेरिका में जो इंसान रहता है वही वो भी देना चाहिए, जो पाकिस्तान में बंदा रहता है वही उसके उस सेट के रिलेटेड वो ओपिनियन सेम होनी चाहिए, वो होता है वेल डिफाइंड। तो यहाँ पे क्या है, all the colours in rainbow, first option is all the colours in rainbow. क्या रेनबो के कलर्स जो हैं वो यहाँ कश्मीर में भी वही रेनबो, उस स्काई पे जो रेनबो आता है तो उसके सेवन कलर्स होते हैं, तो वो मैं भी बताऊंगी और वो जो बंदा बाहर होगा, अ, कश्मीर, कश्मीर आउटसाइड द कश्मीर, वो, वो, वो भी बोलेगा हाँ सेवन ही कलर्स हैं, VIBGYOR V I B G Y O R.
तो आपको हर कोई बंदा बताएगा हाँ यही कलर्स हैं। तो ये क्या है, वेल डिफाइंड। तो फर्स्ट ऑप्शन इज यहाँ पे क्या, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन खत्म। अब second, all the efficient doctors of the hospital, वो सारे डॉक्टर जो हॉस्पिटल में हैं लेकिन एफिशिएंट वर्ड यूज़ किया गया है, जो ये एफिशिएंट वर्ड यूज़ किया है ना, तो उसने सारा जो वेल डिफाइंड का मज़ा है वो ना वो सारा ख़त्म किया है यहाँ पे। तो ये जो एफिशिएंट यहाँ पे मिला, तो मुझे आपको क्या लगता है ये वेल डिफाइंड है? मेरे लिए एक एफिशिएंट डॉक्टर होगा, आपके लिए दूसरा होगा। तो अगर आप और किसी के बंदे के पास जाओगे वो बोलेगा नहीं मेरे जो एफिशिएंट डॉक्टर है मेरे हिसाब से वो वो हैं। तो हर किसी की ओपिनियन यहाँ पे डिफरेंट होगी। तो जब ओपिनियन डिफरेंट है तो वेल डिफाइंड नहीं है। तो आपको क्या यहाँ पे मिला, ये जो बी ऑप्शन है ये करेक्ट है। सी भी देखेंगे, सी क्या है, all the prime numbers ten to hundred, सबके लिए prime numbers ten to hundred same ही है। All the natural numbers greater than hundred, greater than hundred natural number सबके, सबके पास ही सेम होंगे, सबकी ओपिनियन सेम है इसके रिलेटेड। तो कौन सी ऑप्शन करेक्ट है, B option is the correct option. तो क्वेश्चन नंबर सेवन है यहाँ पे, if A and B are two, if A and B are two sets then A and, यहाँ पे ए और बी दो सेट्स दिए हैं और यहाँ पे और एक कंडीशन है A union B is equal to A intersection B. आपको क्या बताना है, then A is equal to five, क्या ए फाइव के बराबर होगा, क्या बी के फाइव के बराबर होगा, क्या ए ए के बराबर, ए बी के बराबर होगा या नन ऑफ these. तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, इन क्वेश्चन को आपको कैसे करना होगा, आपको क्या करना है, आपको एग्जाम्पल लेनी है, बाय एग्जाम्पल से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, ऐसे ही तुक्के तुक्का नहीं मारना है। तो क्या करना है, छोटी एग्जाम्पल हो, अगर आप ए लोगे वन टू थ्री, ठीक, बी आप लेते हैं वन टू थ्री, आपको क्या निकालना है, A union B, A intersection B. देखो मैं यहाँ पे लेती हूँ, यहाँ पे देखिएगा आप, आपने ए क्या लिया, आपने फॉर एग्जाम्पल ए लिया वन टू थ्री, ओके, और आपने बी क्या लिया, आपने बी लिया one two three five four six, okay. तो आपको क्या निकालना है, ए यूनियन बी और क्या था, ए इंटरसेक्शन बी। तो ए यूनियन बी, यहाँ पे ए यूनियन बी क्या है, यूनियन याद है, सारे एलिमेंट्स को कंबाइन करना है, लेकिन जो रिपीट एलिमेंट्स हैं उनको एक ही बार लेना है, तो वो है one two three five six. आप ए इंटरसेक्शन बी निकालिएगा, ए इंटरसेक्शन बी, वो क्या आ जाएगा यहाँ पे, इंटरसेक्शन निकालना है, कॉमन एलिमेंट्स निकालने हैं, one two three, one two three, वो आ जाएगा वन टू थ्री। फिर आपको बताना है, आपको ए यूनियन बी मिला one two three five six, क्या मिला आपको ए यूनियन बी मिला वन टू थ्री फाइव सिक्स और ए इंटरसेक्शन बी आपको मिला वन टू थ्री। आपको क्या निकालना है ऊपर ये याद रखिएगा, आपको A union B is equal to, आपको ये क्वेश्चन में दिया गया है जो ए यूनियन बी है वो बराबर है ए इंटरसेक्शन बी, तो ये बताया गया है वहाँ पे। हमें यहाँ पे ए यूनियन बी आया one two three, one two three five six. तो ये मत देखिएगा आप यहाँ पे, देखो आप ये कंडीशन देखिएगा, आपको वहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है कि जो ए यूनियन बी है वो लेंथ ही बन जाएगा, उससे भी आंसर निकलेगा पर लेंथ ही बन जाएगा, आपके लिए डिफिकल्ट बनेगा। तो ए यूनियन बी है ए इंटरसेक्शन बी के बराबर, जब ए यूनियन बी है बराबर ए इंटरसेक्शन बी, समझना पॉइंट, तो जो यूनियन है दो सेट्स का, यूनियन है दो सेट्स का, वो बराबर है जो इंटरसेक्शन है, वो बराबर है जो इंटरसेक्शन है। फॉर एग्जांपल अगर यूनियन निकला हमें दो सेट्स का टू कॉमा थ्री, वो निकला हमें ए इंटरसेक्शन बी भी वो सेम निकला, तो उस टाइम क्या कंडीशन होगी, क्या ए बी के बराबर होगा, क्या ए फाइव के बराबर होगा? तो ए फाइव के बराबर आ जाएगा नहीं, इसमें दो एलिमेंट्स हैं, इसमें दो एलिमेंट्स हैं, तो उस टाइम क्या आ जाएगा, जो ये ए सेट है ये बी सेट है ये बराबर है ना, क्यों बराबर है, इसमें भी टू थ्री है, इसमें भी टू थ्री है, इसमें भी दो एलिमेंट्स हैं, इसमें भी दो एलिमेंट्स हैं, तो उसका क्या मतलब है, इक्वल सेट्स। तो यहाँ पे कौन सी ऑप्शन करेक्ट है, B option is a correct option. क्या आपको समझ आया? आपको एग्जाम्पल भी नहीं लेनी है, बस आपको बताना है यहाँ पे ए यूनियन बी जो है वो बराबर है ए इंटरसेक्शन बी। जब ये कंडीशन होगी हमारे पास तो उसका क्या मतलब है, जो ए के एलिमेंट्स हैं और बी के एलिमेंट्स हैं वो सेम होंगे। जब वो सेम है तो उन जो नंबर है उनका वो भी सेम होगा, जब एलिमेंट सेम है तो एलिमेंट्स भी उनका सेम है, तो वो क्या है, वो कौन सी कंडीशन है, इक्वल सेट्स की कंडीशन है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे, the cardinal numbers of the set A is equal to x such that x belongs to I, 2 is less than x less than 7 is, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दो एग्जाम, दो पेपर्स मैंने ये क्वेश्चन देखा है। देखो क्या है, आपको बताना है कार्डिनल नंबर। कार्डिनल नंबर आपने समझा है क्या होता है, number of elements in the set. Okay, तो यहाँ पे आपको एक सेट दिया गया है ए, वो यहाँ पे सेट बिल्डर फॉर्म है, देखो क्या है, समझना है। एक्स वो एलिमेंट्स जो बिलोंग करते हैं set of integers, I means याद है इंटीजर्स।
लेकिन लेकिन कुछ कंडीशन दी गई है। वो क्या कंडीशन है? Two is less than x less than seven. उसका मतलब क्या है? इस ए में कौन कौन से एलिमेंट्स हैं? टू is less than, अगर लेस और इक्वल टू होगा तो टू भी इंक्लूड है, तो टू यहाँ पे इंक्लूड हमें नहीं करना है इस सेट ए में। तो ए सेट में क्या आ जाएगा? Three, four, five and six. क्या सेवन आ सकता है? नो, because यहाँ पे लेस देन है। अगर लेस और इक्वल टू होगा फिर सेवन आता, लेकिन यहाँ पे लेस देन है तो यहाँ पे कितने एलिमेंट्स हैं? थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, वो मैंने यहाँ पे लिखा। हमें क्या निकालना है? Cardinal number, number of elements. तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं इस सेट में? वो हैं वन, टू, थ्री, फोर। वो तो चार एलिमेंट्स हैं, फोर एलिमेंट्स हैं, तो वही होता है ना कार्डिनल नंबर, कितने एलिमेंट्स होते हैं इसी सेट में। तो वहाँ पे क्या मिलेगा? Cardinal number is equal to four. तो जो ऑप्शन करेक्ट है वो है C option. Okay my dear students, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। If A is equal to, आपके पास दो सेट्स दिए गए हैं, A is equal to one two three four five six seven and B is equal to one two five seven nine. आपको क्या निकालना है? Then n of A intersection B. याद है फार्मूला बताई मैंने कल ही कार्डिनलिटी में। तो एन ऑफ आपको क्या निकालना है? N of A intersection B. तो आप पहले निकालेगा ए इंटरसेक्शन बी। जब आपने ए इंटरसेक्शन बी निकाला फिर आपको क्या निकालना है? N. N of means cardinal number आपको निकालना है फिर, यानी कि जब एन अप्लाई करोगे it means कि उसमें इस ए इंटरसेक्शन बी में कितने एलिमेंट्स हैं, उसका मतलब है कार्डिनलिटी। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने, उसने कंफ्यूज करने के लिए ये दिया है n of A intersection B, तो कार्डिनल नंबर यहाँ पे नहीं दिया डायरेक्टली, तो आप कंफ्यूज नहीं हो जाएगा वहाँ पे। तो यहाँ पे जब n of A intersection B देखोगे, एन देखोगे कहीं पे, उसका मतलब है कार्डिनल नंबर। ओके, तो यहाँ पे क्या करना है हमें, ऑप्शन दिए गए हैं फाइव फोर सिक्स थ्री। देखिएगा क्या ऑप्शन आ जाएगा। हम पहले निकालेंगे ए इंटरसेक्शन बी। ए क्या है? One two three four five six seven लिखा, उसका इंटरसेक्शन निकालना है किसके साथ? One two five seven nine. आपको याद है इंटरसेक्शन क्या होता है? सेम कॉमन एलिमेंट्स। ओके, जो कॉमन एलिमेंट्स इस सेट ए और सेट बी में है वही लेने हैं, वो है इंटरसेक्शन। तो यहाँ पे वन है, यहाँ पे भी वन है, टू है, यहाँ पे भी टू है, थ्री यहाँ पे नहीं है, थ्री को स्किप कीजिएगा, फोर है यहाँ पे नहीं है, नहीं आ जाएगा, फाइव, फाइव सेम है वही लिखा, सिक्स है यहाँ पे नहीं है, सेवन है यहाँ पे सेवन है इस, इसमें भी। तो जो इंटरसेक्शन यहाँ पे मिलेगा वो क्या है? One two five seven. Okay, तो आपको ए इंटरसेक्शन बी किसके बराबर आया? वन टू फाइव सेवन। तो कितने एलिमेंट्स हैं? वन टू थ्री फोर। तो फोर एलिमेंट्स है। आपको निकालना क्या है? N of A intersection B. तो वो कितने number of elements in that in in the A intersection B वो कितने हैं? वो है फोर। तो जो आंसर है यहाँ पे वो है ऑप्शन बी। ओके, तो क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा। The sets A and B, दो सेट्स हैं ए और B, have six and nine elements respectively. जो सेट ए है रेस्पेक्टिवली यहाँ पे देखिएगा, समझिएगा, जो सेट ए है उसमें सिक्स एलिमेंट्स हैं, जो सेट बी है उसमें नाइन एलिमेंट्स हैं। Such that A is the proper subset of B. लेकिन और एक कंडीशन बताई है, जो ए है वो प्रॉपर सबसेट है किसका? बी का। हाँ ओब्वियसली होगा ना, क्यों होगा? क्योंकि ए में छोट कम एलिमेंट्स हैं, बी में ज़्यादा एलिमेंट्स हैं, तो कम जो कम एलिमेंट वाला होगा वही प्रॉपर सबसेट बनेगा ना, जो ज़्यादा एलिमेंट्स इसमें होंगे। कॉमन सेंस है। Then the total number of elements आपको निकालने हैं, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स किसमें? ए इंटरसेक्शन बी में। उसका मतलब क्या होता है? कार्डिनलिटी। ओके, तो ऑप्शन दिए गए हैं सिक्स नाइन फिफ्टीन ट्वेल्व। देखिएगा क्या है। तो आपको यहाँ पे गिवन है जो the sets A and B है six elements. Six elements means N of A is equal to six, वही मैंने यहाँ पे लिखा। और बी में कितने एलिमेंट्स हैं? नाइन एलिमेंट्स हैं। N of B is equal to nine. आपको क्या निकालना है? N of A intersection B. देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे ए सेट के एलिमेंट्स नहीं दिए गए हैं, यानी कि वो जैसे वन टू थ्री वो सेट नहीं दिया गया है यहाँ पे, यहाँ पे बी सेट नहीं दिया गया है, सिर्फ ये दिया गया है कि ए में सिक्स एलिमेंट्स हैं, बी में नाइन एलिमेंट्स हैं। आप निकालेगा A intersection B, A intersection B में कितने एलिमेंट्स होंगे। तो करना क्या है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो जब आपने ए में सिक्स एलिमेंट्स लिए, बी में नाइन एलिमेंट्स लिए, उनका इंटरसेक्शन निकालना है। इंटरसेक्शन मीन्स कॉमन एलिमेंट्स, तो इसमें सिक्स हैं तो नाइन है, तो क्या कॉमन एलिमेंट्स क्या होंगे वहाँ पे? इसमें भी सिक्स, एन ऑफ ए में सिक्स एलिमेंट्स हैं, ओके, एन ऑफ बी में नाइन एलिमेंट्स हैं, तो जो छः नंबर छः एलिमेंट्स एन ऑफ ए में, ए सेट में हैं वो बी सेट में भी होंगे ना, क्योंकि उसमें नाइन एलिमेंट्स हैं, तो छः ऑलरेडी उसमें होंगे। तो ए इंटरसेक्शन बी क्या आ जाएगा, N of A intersection B क्या आ जाएगा, वो आ गया सिक्स। तो उसकी कार्डिनलिटी क्या है, सिक्स। ओके, तो number of elements in A intersection B वो क्या होगा, सिक्स। तो सिंपल आपको यहाँ पे एक ट्रिक याद रखनी है, अगर ऐसे क्वेश्चंस आ जाएंगे।
अगर आपको इंटरसेक्शन निकालना होगा दो सेट्स का, उनका कार्डिनलिटी नंबर ऑफ एलिमेंट्स निकालने होंगे, तो जो यहाँ पे छोटा होगा ना वही लेना है। अगर यूनियन निकालना होगा जो बड़ा होगा वही लेना है, क्योंकि यूनियन में क्या आते हैं, सारे एलिमेंट्स आते हैं, तो सारे एलिमेंट्स यहाँ पे नाइन ज़्यादा है ना, तो वही लेना है। उसी के रिलेटेड दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे है, the sets A and B have six elements and nine elements respectively. Set A में है कितने, ऊपर ही वाला क्वेश्चन है, सिक्स एलिमेंट्स हैं, बी में नाइन एलिमेंट्स हैं। Such that A is a proper subset of B, then the total number of elements in A union B. यहाँ पे डिफरेंस यही है, यहाँ पे ए यूनियन बी दिया गया है। ऊपर मैंने क्या बताया, जो ए यूनियन बी है उसका मतलब क्या होता है, यूनियन निकालना है आपको, आपको वो सारे एलिमेंट्स को ज्वाइन करना है। तो ए में है सिक्स एलिमेंट्स, बी में है नाइन एलिमेंट्स, तो ये जो सिक्स एलिमेंट्स हैं वो इसमें भी होंगे ना, वो रिपीट आ जाएंगे ना, तो टोटल क्या होगा फिर नाइन एलिमेंट्स। तो जो एन ऑफ ए यहाँ पे सिक्स है, एन ऑफ बी नाइन है, जो उनका यूनियन होगा वो कितने एलिमेंट्स होंगे, कितने नंबर उनका क्या होगा, नाइन। तो कार्डिनलिटी क्या है, नाइन। यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। ओके my dear students, आज हम इस लेक्चर में इतने ही क्वेश्चंस देखेंगे, इतने ही क्वेश्चंस पढ़ेंगे, लेकिन जो नेक्स्ट लेक्चर होगा इसमें हमारा ये सारा set THEORY हमारा कंप्लीट हो जाएगा। सो my dear students, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में इन्हीं क्वेश्चंस को लेके। अल्लाह हाफिज़।